इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि वेरिएबल्स क्या होते हैं और हम इसे किस तरह से क्रिएट करते हैं। Variable just like a container होते हैं जिसके अंदर हम अपना डाटा स्टोर करते हैं। For example a is equal to thirty, इसमें जो ए है वो एक वेरिएबल है और जो थर्टी होगा वो इसकी वैल्यू है। जैसे कि दूसरी लैंग्वेजेस के अंदर वेरिएबल नेम का मेमोरी एड्रेस बनता है, इसी तरह से पाइथन के अंदर वैल्यू का जो मेमोरी एड्रेस बनता है। वैल्यू के मेमोरी एड्रेस का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर हमारे पास दो वेरिएबल्स हैं सेम वैल्यू के साथ, तो मेमोरी के अंदर एक ही वैल्यू सेव होगी, जिससे हमारी मेमोरी बहुत ही कम यूज़ होगी और दोनों वेरिएबल्स को सेम मेमोरी एड्रेस जो है वो एलोकेट हो जाएगा। अभी हम चलते हैं अपने वी एस कोड के ऊपर और देखते हैं कि हम वेरिएबल कैसे बनाते हैं और कैसे वेरिएबल्स को यूज़ करते हैं। लेकिन जब भी हम कोई वेरिएबल बनाएंगे तो कुछ चीज़ों को हमें जहन में रखना होगा, जैसे कि वेरिएबल का नेम कभी भी नंबर से स्टार्ट नहीं होना चाहिए। अगर आप नंबर को इस्तेमाल करना भी चाहते हैं तो आप उसे मिड में या वेरिएबल के लास्ट में इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने वी एस कोड के ऊपर और देखते हैं कि हम किस तरह से वेरिएबल को क्रिएट करेंगे। मैंने पहले से जो है वो एक फ़ाइल क्रिएट की हुई है ताकि हमारा टाइम जो है वो ज़ाया ना हो। तो सबसे पहले मैं देख लेता हूँ कि how to create a variable. Let's suppose कि मैंने a is equal to thirty किया तो मेमोरी के अंदर क्या होगा, एक एड्रेस जो है वो इस थर्टी जो वैल्यू है वेरिएबल की उसे एलोकेट हो जाएगा। अब जब भी मैं इसे ए को कॉल करूँगा तो क्या होगा कि वो मुझे ए की वैल्यू जो है वो प्रिंट करवा देगा। लाइक मैं कहता हूँ कि मुझे प्रिंट करवा दो ए, तो वो मुझे क्या करेगा, ए की वैल्यू को प्रिंट करवा के दे देगा। ये इसकी मेमोरी के अंदर जाएगा और वहाँ से थर्टी जो है उस वो वैल्यू को उठा के ले आएगा और हमें सामने शो करवा देगा। अभी मैं क्या करता हूँ कि मैं एक और वेरिएबल जो है बी उसे क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने किया b is equal to thirty point five. अगर मैं अभी जो है इसकी बी की वैल्यू को प्रिंट करवाऊँगा तो मुझे थर्टी पॉइंट फाइव दे देगा। अब देख सकते हैं थर्टी पॉइंट फाइव। अब अगर मैं इन दोनों की वैल्यूज़ को डिफरेंट रख के इसकी मेमोरी को चेक करता हूँ तो क्या करेगा, इन दोनों की जो मेमोरी होगी वो डिफरेंट होगी।
अगर मैं इन दोनों की वैल्यूज़ को सेम रखूँगा तो क्या होगा, इन दोनों मेमोरी एड्रेस जो है वो सेम होगा। अभी आप देखेंगे कि इन दोनों की मेमोरी एड्रेस जो है वो डिफरेंट है। अगर मैं यहाँ इसे ए is equal to thirty और बी is equal to thirty कर दूँगा तो क्या होगा, दोनों की मेमोरी एड्रेस जो है वो सेम हो जाएंगे। क्योंकि थर्टी वैल्यू सेम है तो ये क्या करती है पाइथन कि इसका न्यू एड्रेस क्रिएट नहीं करेगी। अभी मैंने ऊपर ए की वैल्यू थर्टी स्टोर करवाई और इसमें जब मैं कोटेशंस के अंदर लिखता हूँ ए को तो इसकी जो टाइप है वो चेंज हो जाएगी, इसका सिनेरियो जो है वो चेंज हो जाएगा। अभी मैंने कोटेशंस के अंदर लिखा है तो वो इसे एज ए स्ट्रिंग लेगा, ना कि वेरिएबल लेगा। अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करवाऊँ कोटेशंस के अंदर कोट्स के अंदर ए, तो वो मुझे ए प्रिंट करवा देगा। अगर मैं इसे बगैर कोट्स के लिखूँगा तो क्या करेगा, वो मुझे ए की वैल्यूज़ जो वेरिएबल के अंदर स्टोर है वो शो करवा देगा। इसके अलावा हम वेरिएबल के अंदर स्ट्रिंग को भी स्टोर करवा सकते हैं। लाइक इसमें आप देख सकते हैं कि स्ट्रिंग को सेव करवाने के भी दो तरीके हैं। हम सिंगल कोट के साथ भी इसे स्टोर करवा सकते हैं और डबल कोट के साथ भी इसे हम स्टोर करवा सकते हैं। अब मैं इन दोनों को रन करके देखता हूँ कि क्या ये मेमोरी के अंदर स्टोर हुए हैं कि नहीं हुए। मैं क्या करता हूँ करता हूँ प्रिंट आईडी ऑफ सी। इससे क्या होगा, मुझे इसकी मेमोरी लोकेशन जो है वो मिल जाएगी। इस मेमोरी के ऊपर हमारा ये वाला स्ट्रिंग जो है वो सेव है। अगर यही मैं कोड जो है वो डबल कोटेशंस के अंदर लिख दूँ तो क्या इन दोनों का मेमोरी एड्रेस सेम होगा? चलिए इस चीज़ को भी हम चेक कर लेते हैं। मैंने दोनों को सेम वैल्यू दी और मैंने साथ प्रिंट करवा दिया कि मुझे डी की वैल्यू भी प्रिंट करवा दो, मेमोरी एड्रेस। आप देख सकते हैं सिंगल कोट के अंदर हम लिखेंगे तो उसका मेमोरी एलोकेशन डिफरेंट होगी और जो हम डबल कोट्स के अंदर लिखेंगे उसकी मेमोरी एलोकेशन डिफरेंट हो जाएगी। अब हम देख लेते हैं कि हम अपने वेरिएबल के अंदर बूलियंस को भी स्टोर करवा सकते हैं। लाइक मैं बूलियंस क्या होते हैं, ये जस्ट हमें ट्रू और फॉल्स जो है वो रिटर्न करवाता है, येस और नो रिटर्न करवाता है। आप देख सकते हैं इसकी बूल है, ये हम बूल को भी, बूलियन को भी वेरिएबल के अंदर स्टोर करवा सकते हैं। अभी मैं सिंपली सभी की जो मैंने ऊपर वेरिएबल्स क्रिएट किए थे उनकी जो डाटा टाइप है वो मैं चेक कर लेता हूँ।
ये आप देख सकते हैं मैंने ए की और बी की दोनों सेम रखे थे, इंट थी, सी और डी की स्ट्रिंग है और ई की जो है वो है बूल, बूलियन। तो इस तरह से हम अपने वेरिएबल्स को क्रिएट कर सकते हैं, वैल्यू असाइन कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि हम वेरिएबल का नेम जो है वो किसी नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते। लाइक मैं यहाँ पे नाइन लिख देता हूँ तो वो मुझे एरर थ्रू करेगा कि हम इस तरह से इस वेरिएबल को क्रिएट नहीं कर सकते, इनवैलिड डेसिमल लिटरल्स। हम किसी भी वेरिएबल को अंडरस्कोर के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। ये रन हो गया, इसका मतलब हमारा वेरिएबल जो है वो क्रिएट हो गया है। हम अपने वेरिएबल के स्टार्टिंग पर नंबर नहीं लिख सकते, लेकिन हम क्या करेंगे, हम एंड के ऊपर जो है वो एक नंबर लिख लिख सकते हैं जिससे कि हमारी वैल्यू डिफरेंट हो जाएगी। कि पाइथन जो है वो एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, वो किस तरह से है। अगर हमने एक वेरिएबल क्रिएट किया a is equal to forty small a के साथ, और हमने इसकी जो वैल्यू मैं प्रिंट करवाऊँगा वो फोर्टी है, लेकिन अगर मैं कैपिटल ए मैंने जो इसे किया कि मुझे बाई मिस्टेक मैंने कैपिटल ए लिख दिया और इसे कहा कि मुझे ये प्रिंट करवा दो, तो वो क्या एरर थ्रो करेगा कि ये ए जो है वो डिफाइन आपने पहले नहीं किया हुआ। आप देख सकते हैं name capital A is not defined. अगर मैं ऐसे ही इसे कोई वैल्यू असाइन कर दूंगा तो क्या होगा, वो मुझे कैपिटल ए की वैल्यू जो है वो ट्वेंटी शो करवा देगा। यहाँ पे मैं स्मॉल ए कर देता हूँ और इसे प्रिंट करवा लेता हूँ। तो उसने मुझे स्मॉल ए की वैल्यू फोर्टी दी जो इस वेरिएबल के अंदर थी, और कैपिटल ए की मुझे वैल्यू इसने ट्वेंटी दे दी। तो इस तरह से पाइथन एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। अगर आपने कोई वेरिएबल स्मॉल अल्फ़ाबेट्स के साथ सेव किया हुआ है तो आप उसी के साथ उसे गेट करेंगे। अगर आपने कैपिटल के साथ किया हुआ है तो उसे आप कैपिटल कैरेक्टर के साथ, अल्फ़ाबेट के साथ गेट करेंगे। अब हम देख लेते हैं कि पाइथन के अंदर मल्टी वर्ड वेरिएबल जब हम क्रिएट करते हैं तो उनके सिंटैक्स किस तरह से हम लिखते हैं। इसमें एक स्नेक केस होता है, एक पास्कल केस होता है और थर्ड जो है वो कैमल केस होता है। तो सबसे पहले मैं हम स्नेक केस देख लेते हैं। इसमें क्या होगा कि आप अगर मल्टीपल वर्ड्स हैं आपके वेरिएबल के नेम के अंदर, तो आप क्या करेंगे, स्नेक केस के अंदर फर्स्ट वर्ड के बाद अंडरस्कोर लगाएंगे, फिर सेकंड वर्ड के साथ अंडरस्कोर, इस तरह से सो ऑन चलेंगे। लाइक मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया my name is, माई को मैंने और नेम को मैंने सेपरेट किया अंडरस्कोर के साथ, और नेम और इसको मैंने सेपरेट किया अंडरस्कोर के साथ। माई अंडरस्कोर नेम फिर अंडरस्कोर is, इस तरह से ये एक स्नेक केस जो बन जाता है जिसके अंदर मैंने एक वैल्यू स्टोर करवा दी Nasir Mehmood.
अगर मैं इसे रन करके इसे प्रिंट करवाता हूँ तो मुझे शो करवा देगा कि इसके अंदर क्या है, Nasir Mehmood स्टोर है। अब पास्कल केस की हम बात कर लेते हैं। इसमें क्या होता है, हर वर्ड का जो फर्स्ट करेक्टर होता है, फर्स्ट अल्फ़ाबेट होता है, वो कैपिटल होगा, बाकी सारे जो है वो स्मॉल होंगे। इसमें विदाउट स्पेस हम लोग इसे भी डिफाइन करेंगे। कैपिटल है, नेम का एन कैपिटल है और इसका आई कैपिटल है। और इसको भी अगर मैं यहाँ पे रन करके मैं इसे प्रिंट करवा दूँ तो इसने मुझे वेरिएबल के अंदर जो वैल्यू सेव थी वो मैंने मुझे उसने प्रिंट करवा दी। थर्ड केस इसके अंदर जो होता है वो कैमल केस है, जिसमें कि फर्स्ट वर्ड का जो करेक्टर्स हैं, अल्फ़ाबेट्स हैं, वो स्मॉल में होंगे, बाकी सभी का जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट होगा वो कैपिटल होगा। लाइक इसमें के अंदर माई सारे के सारा जो स्मॉल में है, सेकंड वर्ड जो है नेम उसका एन कैपिटल है और थर्ड वर्ड जो है इज़ उसका एस आई कैपिटल है। इस तरह से हम लोग जो है वो तीन केसेस के अंदर अपने मल्टी वर्ड वेरिएबल को क्रिएट करते हैं। अब हम देख लेते हैं कि अगर हमारे पास तीन वेरिएबल्स हैं और उन तीनों की वैल्यूज़ जो हैं वो सेम है, तो हम विदाउट इसके कि हम लोग तीन लाइनों में x is equal to उसकी value, y is equal to उसकी value, z is equal to उसकी वैल्यू करें, तो इससे बेहतर है कि हम एक ही लाइन के अंदर x is equal to y is equal to z is equal to उसकी वैल्यू कर देंगे, तो वो क्या होगा, हर वेरिएबल को सेम वैल्यू असाइन हो जाएगी। जैसे कि मैंने इसके अंदर इस सिनेरियो के अंदर 20 स्टोर करवाया हुआ है, तो मैं अगर इसे प्रिंट करवाऊंगा एक्स वाई ज़ी को तो हमें नीचे शो करवाएगा तक कि तीनों के अंदर सेम वैल्यू 20, 20 और 20 पड़ी हुई है। अब हम देखते हैं कि क्या हमने एक्स वाई और ज़ी जो है उसकी वैल्यू 20 रखी, तो इसका मेमोरी एड्रेस जो है वो क्या होगा, क्या इन तीनों का डिफरेंट होगा या सेम होगा। आईडी मुझे इसकी भी प्रिंट करवानी है एक्स वाई और ज़ी की। मैं यहाँ पे वाई कर लेता हूँ, यहाँ पे ज़ी कर लेता हूँ। तो मैं अगर इसकी इनकी जो है मेमोरी एलोकेशन वो प्रिंट करवाऊँ तो मुझे क्या मिलेगा कि तीनों की जो मेमोरी एड्रेस है वो बिल्कुल सेम है, मतलब एक ही मेमोरी एड्रेस के ऊपर तीनों की जो वैल्यूज़ है वो सेव हुई हुई हैं। टोकरी है जिसके अंदर मुख्तलिफ फल पड़े हुए हैं और हम क्या करना चाहते हैं कि हर फल को किसी एक वैल्यू के साथ असाइन करवाना चाहते हैं। तो इसमें क्या करेंगे हम, हमारे पास इस सिनेरियो के अंदर एक फ्रूट नाम की बास्केट है, उसके अंदर तीन फ्रूट्स पड़े हुए हैं, एप्पल, बनाना और मैंगो। तो मैं क्या करूँगा, एक्स वाई और ज़ी को is equal कर दूँगा फ्रूट के अंदर। इसमें क्या होगा कि एक्स को इंडेक्स ज़ीरो पर जो भी वैल्यू पड़ी होगी वो उसे असाइन हो जाएगी, वाई को जो वन के इंडेक्स के ऊपर जो भी वैल्यू पड़ी होगी वो असाइन हो जाएगी और ज़ी को सेकंड इंडेक्स के ऊपर जो भी वैल्यू पड़ी होगी वो असाइन हो जाएगी। अगर मैं इन तीनों की वैल्यूज़ को प्रिंट करवाऊँ तो मुझे वो क्या शो करवाएगा, एप्पल, बनाना और मैंगो। उसने तीनों वैल्यूज़ मुझे जो है वो प्रिंट करवा दी हैं।